लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
My lord, mister Avinash Malhotra और उनके पत्नी के बीच अक्सर अनबन रहा करती थी। मिस्टर मल्होत्रा अपनी पत्नी पर शक किया करते थे। इतना ही नहीं, छिप छिप कर उनका पीछा किया करते थे। 2 सितंबर की रात को अपने ही फार्म हाउस पर उनके बीच झगड़ा हो गया और मिस्टर मल्होत्रा ने गुस्से और नशे की हालत में अपनी पत्नी संजना मल्होत्रा का बड़ी बेरहमी से कत्ल कर दिया। My Lord, अपनी बात को साबित करने के लिए मैं अदालत के सामने कुछ गवाह पेश करना चाहता हूं। मेरा सबसे पहला गवाह है हवालदार रमाकांत गोखले।
मैं जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा।
2 सितंबर की रात तुम्हारी ड्यूटी कंट्रोल रूम में थी,
जी हाँ
तो क्या तुम अदालत को यह बताना चाहोगे कि ड्यूटी पर रहते हुए तुम्हें क्या काम करना होता है?
साहब, रात को 11 बजे के बाद जो भी फोन आता है अपन अटेंड करता है और फोन सुनने के साथ साथ हमको टेप भी करना पड़ता है। अगर कोई इमरजेंसी रहती है तो वायरलेस पे पेट्रोल पार्टी को इन्फॉर्म करने का भी रहता है। उसके बाद का काम उन लोग का है।
Hello, police control room, वो मुझे मार डालेगा। मैं संजना, संजना मल्होत्रा, मेरा पति मुझे।
Silence! I said silence!
ये तुमने टेप किया था?
जी हाँ, ये फोन तो अपन को आया था सुबह 4 बजे और फोन सुनते ही मैंने मैसेज दिया था वायरलेस पे,
क्या मैसेज दिया था जरा अदालत को बताएंगे?
यही कि लड़की की जान खतरे में, उसका हस्बैंड उसको मारने की कोशिश कर रहा है, उसको हेल्प का जरूरत है।
Your honour, इसका मैसेज सुनते ही इंस्पेक्टर पटनायक फार्म हाउस पहुंचे, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। संजना मल्होत्रा का खून हो चुका था। That's all your honour.
Mister Gokhale,
जी
तो इस काम के लिए आपको कोई स्पेशल ट्रेनिंग दी गई होगी?
हाँ, जरूर दी गई है। फोन कैसे टेप करना, कॉल को कैसे ट्रांसफर करना, बड़े सबको वायरलेस पे कैसे मैसेज देना और
और किसी की आधी बात को किस तरह पूरी करना, राइट?
जी।
मिस्टर गोखले, अभी अभी जो टेप रिकॉर्डिंग हमने सुना उसमें सिर्फ इतना ही था, वो मुझे मार डालेगा, मुझे बचा लो, मैं संजना मल्होत्रा, मेरे पति मुझे।
बस मेरे पति मुझे के बाद आपने क्या समझा?
यही कि मेरा पति मुझे मार डालेगा।
लेकिन मिस्टर गोखले, यह भी तो हो सकता है कि मिसेस संजना मल्होत्रा यह कहना चाहती थी कि मेरे पति मुझे अकेले छोड़ के गए और दूसरा कोई घर में घुसाया है, या मेरे पति मुझे बहुत प्यार करते हैं, वो ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, या मेरे पति मुझे साथ ले जाना चाहते थे, काश मैंने उनकी बात मान ली होती, या मेरे पति मुझे बचाने की कोशिश कर रहे हैं, यह भी तो हो सकता था।
जी, अरे ये तो आपने सोचा ही नहीं।
Silence. Silence. Silence in the courtroom, please. I said silence in the courtroom. यह अदालत सोमवार तक मुलतवी की जाती है।
आंखें बंद करो।
ये सब क्या है?
मैं आज सुबह मंदिर गई थी, वहीं से प्रसाद लाई हूँ। अभी मुझे पूरा यकीन है कि फैसला तुम्हारे हक में ही होगा। मैं तो भगवान से ये भी कहकर आई हूँ कि जैसे ही तुम बाहर निकलोगे मैं सबसे पहले तुम्हें उनके पास लेके जाऊंगी। तुम्हारे लिए खाना लाई हूँ, मुझे मालूम है तुमने नहीं खाया होगा।
मेरी भूख और प्यास तो संजना के साथ ही चली गई। जानती हो सोनिया, मुझे ऐसा लगता है कि मैं कोई बुरा सपना देख रहा हूं। आंखें खोलूंगा तो सब ठीक हो जाएगा।
ऐसा ही होगा अभी, ऐसा ही होगा। जिस तरह से तुम्हारा दोस्त रोहित केस लड़ रहा है, देखना वो तुम्हें जल्दी ही यहाँ से बाहर निकालेगा।
मिस्टर जुनेजा, क्या आप अदालत को बता सकते हैं कि इस चाकू पर मिले उंगलियों के निशानों को मिस्टर अविनाश मल्होत्रा की उंगलियों से आप ही ने मैच किया था?
बेशक।
तो आपको यकीन है कि मिस्टर अविनाश मल्होत्रा ने संजना मल्होत्रा का खून किया?
जाहिर है, खून से सने चाकू पर इन्हीं की उंगलियों के निशान हैं, तो कातिल यही होंगे।
जरा देखिए तो मिस्टर जुनेजा, क्या ये वही चाकू है जिससे उस रात को खून किया गया था?
लगता तो यही है।
गौर से देखिए मिस्टर जुनेजा, यह किसी की जिंदगी और मौत का सवाल है।
ओके।
जी हाँ, यही है।
मिस्टर जुनेजा, अब इस चाकू पे आपकी उंगलियों के निशान हैं। अगर मैं इसी वक्त आपके घर चला जाऊं और इसी चाकू के साथ आपकी पत्नी का खून करके इस चाकू को वहीं छुपा दूं तो?
ये क्या बकवास कर रहे हैं आप?
मैं बकवास नहीं कर रहा हूं, सिर्फ इस अदालत को सच की झलक दिखा रहा हूं। जिस तरह उंगलियों के निशान होने के बावजूद आप कातिल नहीं हो सकते, उसी तरह अविनाश मल्होत्रा संजना मल्होत्रा का कातिल नहीं है। मेरे क्लाइंट के खिलाफ साजिश की जा रही है ऑनर। कोई है जो मियां बीवी के झगड़े का फायदा उठाकर उसे फंसाना चाहता है। फर्श पे खून के निशान जरूर है, लेकिन कमरे में संजना मल्होत्रा की लाश नहीं। अगर नशे की हालत में अविनाश मल्होत्रा अपने कपड़ों से खून के दाग नहीं मिटा सका तो इतने बड़े घर से पूरी की पूरी लाश को वो कैसे हटा सकता था? पहले से ये केस अंदाजों पे चला आ रहा है your honour. हो सकता है कि खून हुआ हो, हो सकता है कि खून हुआ ही ना हो, हो सकता है कि अविनाश मल्होत्रा कातिल हो, और हो सकता है कि अविनाश मल्होत्रा को कोई कत्ल के जुर्म में फंसाना चाहता है। हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है your honour. अभी तक अदालत में प्रोसिक्यूशन ने ऐसा एक भी गवाह पेश नहीं किया your honour जिसने अपनी आंखों से सब कुछ देखा हो।
मैंने देखा है, मैंने देखा है सब कुछ अपनी इन आंखों से।
कौन हैं आप? आपको जो भी कहना है यहां आके विटनेस बॉक्स में कहिए।
आप गीता पर हाथ रखकर कसम खाइए, जो कुछ कहेंगे सच कहेंगे, सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे।
मैं जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा, सच के सिवा और कुछ नहीं कहूंगा। मैं संजना का मामा हूं। इन्हीं हाथों से पाल पोस कर बड़ा किया मैंने उस बच्ची को। My Lord, वो अपने किसी यार से नहीं मिलने जाती थी, वो मुझसे मिलने आती थी अपने मामा से। और इस कमीने ने उस पर शक करके मेरी आंखों के सामने उसका खून कर दिया।
आपको जो कुछ कहना है खुल के और साफ साफ अदालत को बताइए।
संजना की मां एक धंधा करने वाली औरत थी। अपना जिस्म बेच बेच कर उसने अपनी बच्ची की परवरिश की, उसकी पढ़ाई की और उसको बड़ा किया। लेकिन एक दिन जब उसकी बच्ची जवान होने लगी, उसकी मां मेरे पास आई, हाथ जोड़कर विनती की कि इसको कहीं दूर ले जाओ। मैंने वैसे ही किया। मैं संजना को दूसरे शहर ले गया। जब तक उसकी मां पैसा भेजती थी मैं बहुत खुश था। लेकिन एक दिन उसकी मां का इंतकाल हो गया, वो मर गई। पैसा आना बंद हो गया। मेरे पास कमाई का और कोई जरिया नहीं था। मैं कमीना हो गया, मैं लालची हो गया। मैंने संजना को भी उसी धंधे में डालने की कोशिश की जिस धंधे में उसकी मां थी। लेकिन संजना एक शरीफ लड़की थी, उसने बगावत की और भाग गई। मैं फिर अकेला रह गया। लेकिन एक दिन एक दिन मैंने अखबार उठाया और उसमें मैंने संजना की तस्वीर देखी। उसमें लिखा था कि संजना की बंबई में एक बहुत बड़े करोड़पति बिजनेसमैन के साथ शादी हुई है। मैं खुश हो गया। मैं बंबई पहुंच गया। मैंने संजना को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। मैंने उसको फोन किया। मैंने कहा कि अगर वो मुझे 50 लाख रुपए नहीं देगी तो मैं सीधा उसके पति अविनाश के पास जाकर सब कुछ सच सच बता दूंगा कि वो एक नाचने वाली, धंधा करने वाली की बेटी है। लेकिन संजना एक सीधी साधी हिंदुस्तानी नारी थी। उसने अपने पति को धोखा नहीं दिया। झूठ मूठ की हर रोज मेरे को कहानियां सुनाती थी और अपने पति का पैसा बचाती थी। एक दिन मुझे बहुत गुस्सा आया और मैंने कहा कि अगर वो आज शाम को मुझे नहीं मिलेगी तो मैं सीधा उसके पति के पास जाऊंगा और सबको सच सच बता दूंगा। संजना ने मुझे रात को फार्म हाउस पर बुलाया। रास्ते में मेरी टैक्सी खराब हो गई, आधा घंटा देरी हो गई। लेकिन जब मैं फार्म हाउस पर पहुंचा, मैंने देखा इस दरिंदा के हाथ में खंजर था, चाकू था। ये मेरी बच्ची के पीछे भाग रहा था। मेरी बच्ची फोन के पास जा रही थी, उसने फोन का नंबर डायल किया। इससे पहले कि फोन में बात खत्म करती थी, एक नहीं दो नहीं तीन तीन खंजर उसके पेट में गाड़ दिए। मेरी बच्ची मेरी आंखों के सामने, मेरी आंखों के सामने मर गई। उसकी लाश को उसने घसीटा और देखते देखते फार्म हाउस के पीछे ले गया। वहां पर इस कमीने ने गड्ढा खोदा और गड्ढे के अंदर मेरे फूल जैसी बेटी को दफन कर दिया। वो मर गई, वो मर गई।
गवाह सच बोल रहा है या झूठ, इस बात का पता तो मौका है वारदात पर जाके ही लगेगा।
अविनाश, फॉरेंसिक वालों ने अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी। फार्म हाउस में मिला खून का सैंपल बॉडी से मैच करता है। बॉडी संजना की थी। बाकी चीज़ें तो उन लोगों ने रख ली, लेकिन बड़ी मुश्किल से मैं ये तेरे लिए ले आया हूँ, संजना का मंगलसूत्र, उसकी आखिरी निशानी।
सारे गवाहों के बयान और सबूतों को मद्देनजर रखते हुए अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि 2 सितंबर की रात मिस्टर अविनाश मल्होत्रा ने अपनी पत्नी संजना मल्होत्रा का कत्ल कर दिया। अदालत मिस्टर अविनाश मल्होत्रा को उम्र कैद की सजा देती है। The court is adjourned.
A Malhotra, phone करने का था ना तेरे को, चल चल। हेलो
रोहित, मैं अविनाश बोल रहा हूं।
अविनाश, बहुत बुरी खबर है यार। मैंने सुप्रीम कोर्ट में अपील करने की कोशिश की पर केस सबमिट ही नहीं हुआ। I am sorry यार, मैं तेरे लिए कुछ नहीं कर सका। तू जिस लड़की से प्यार करता था, तुझे उसी का खूनी कहा जा रहा है।
मुझे इस बात का अफसोस नहीं कि मुझे संजना का खूनी कहा जा रहा है। अफसोस इस बात का है कि मैं उसे बचा नहीं सका।
अफसोस इस बात का नहीं कि मैं सलाखों के पीछे हूं। अफसोस इस बात का है कि जिसने मेरी संजना को मुझसे छीना वो अब तक आजाद घूम रहा है। अफसोस इस बात का नहीं कि उसने मुझे फांसी पर चढ़ाने की कोशिश की। अफसोस इस बात का है कि वो कमीना अब तक जिंदा है। जो कोई भी हो, जहां भी छुपा हो, मैं उसे ढूंढ निकालूंगा। तो मुझे यहां से बाहर निकाल ले रोहित, यहां से बाहर निकाल ले।
वो सब ठीक है अविनाश, लेकिन
लेकिन कुछ नहीं। अब तक तू मुझे कानून की मदद से बचा रहा था, लेकिन अब तुझे कानून तोड़ के मुझे यहां से निकालना होगा। कुछ भी कर, कोई भी प्लान बना, जितने पैसे खर्च होते खर्च कर, लेकिन मुझे यहां से बाहर निकाल।